हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Success World MCQ पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बिहार मद्य निषेध सिपाही भर्ती परीक्षा 2023 का मैथ के सवाल के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हम आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर टू लेकर आए हैं। अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस सेट नंबर वन नहीं देखा है तो कृपया पहले प्रैक्टिस सेट नंबर वन को देख लें। चलिए बच्चों, इस सेशन को आगे बढ़ाते हैं। आज का पहला सवाल देखते हैं। दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात नौ है, उनकी परिधि का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे दिया क्या हुआ है? दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात दिया हुआ है। तो दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा? पाई, पहला वृत्त को आर वन मान लेते हैं, pi R one square by pi R two square. ये दिया हुआ कितना है? चार अनुपात नौ दिया हुआ है। और निकालने हम लोगों को क्या बोल रहा है? परिधि का अनुपात निकालने के लिए बोल रहा है। तो परिधि का अनुपात कैसे निकालेंगे? तो परिधि का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई आर होता है। तो पहला वृत्त को टू पाई आर वन मान लेंगे और दूसरा वृत्त को टू पाई are to मान लेंगे। पर यहाँ पे क्या है? टू पाई और टू पाई कट जाएगा। तो निकालना क्या पड़ेगा? आर वन बटे are to. मतलब पूछा गया है आर वन और are to का रेशियो पूछा गया है। और यहाँ पे जब फार्मूला में देखते हैं स्क्वायर का तो पाई से पाई कट जाएगा। तो आर वन बटे are to निकालना, तो ये स्क्वायर में दिया हुआ है, तो आर वन बटे are to इस स्क्वायर को इस पर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? स्क्वायर रूट हो जाएगा। स्क्वायर रूट हो जाएगा कितना? फोर बाय नाइन। तो फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा? टू, और नाइन का कितना हो जाएगा? थ्री। तो R one ratio R two कितना निकल गया? टू रेशियो थ्री, जो कि यही सवाल में पूछा गया था। तो टू रेशियो थ्री के नंबर में बी नंबर इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगर बच्चे आप लोग इसका आंसर पहले से जानते होंगे तो इसे कमेंट में जवाब दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। दो नंबर सवाल में क्या है? छः वर्ष में कोई राशि अपने से दोगुनी हो जाती है, तो ज्ञात कीजिए कितने वर्ष में वह राशि स्वयं का आठ गुना हो जाएगा। अगर बच्चे इसका आंसर आप जानते हैं तो कमेंट में इसका जवाब दें। तो बोल रहा है इसमें छः वर्ष में कोई राशि अपने आप का दोगुनी हो जाती है। अगर मान लीजिए कोई राशि एक है और वो दोगुनी हो जाती है, तो दोगुनी होने में कितना टाइम लग रहा है? छः वर्ष का समय लग रहा है। तो इसमें पूछा क्या है कि वह यह राशि आठ गुना होने में कितना समय लेगा। अगर छः साल में दोगुना हो रहा है तो इसका दोगुना चार होने में कितना टाइम लगेगा? फिर से छः साल लगेगा। और फिर इसका दोगुना होने में कितना टाइम लगेगा? आठ होने में फिर से छः वर्ष लगेगा। तो इसमें बोल रहा है कि एक रुपया का राशि है तो उसका आठ गुना होने में कितना टाइम लग रहा है। तो वही बोल रहा है कि कोई राशि अपने का आठ गुना होने में कितना समय लेती है। तो कितना समय ले रहा है?
छः वर्ष गुना तीन, छः तिया अठारह वर्ष ले रहा है। मतलब कोई भी राशि रहे वो अठारह वर्ष में अपने आप का आठ गुना हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। तीन नंबर में बोला जा रहा है पाँच हज़ार रुपये मूल्य का एक खराब टेलीविज़न पचास परसेंट की हानि पर बेचा गया। यदि कीमत में और पचास परसेंट की कमी की जाती तो विक्रय मूल्य क्या होता। इसमें बोल रहा है कि एक ख़राब टेलीविज़न है जिसका मूल्य पाँच हज़ार रुपये है और उसको पचास परसेंट हानि में बेच दिया गया। तो उसमें बोल रहा है कि अगर और पचास परसेंट का कमी करके बेचा जाता तो विक्रय मूल्य क्या होता, तो मतलब विक्रय मूल्य निकालना। तो सबसे पहले एक टेलीविज़न जो है उसका कीमत कितना था, पाँच हज़ार रुपये, और इसको कितना हानि पे बेचा जा रहा है, पचास परसेंट की हानि पे। तो पचास परसेंट का फ्रैक्शन में मान क्या होता है, वन बटे टू। तो कितना हानि पे बेचा गया, वन बटे टू के हानि पे बोल रहा है। फिर बोल रहा है अगर और पचास परसेंट का हानि पे बेच दिया रहता तो फिर से पचास परसेंट का इसमें लॉस हो जाता, तो फिर से क्या हो जाएगा गुना वन बटे टू, तो क्या हो जाएगा, ये विक्रय मूल्य निकल जाएगा। तो इसको कटाते हैं, दो से पाँच हज़ार को कटाएंगे तो पच्चीस सौ होगा, फिर दो से कटाएंगे तो कितना हो जाएगा, बारह सौ पचास। तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, बारह सौ पचास रुपया। कितना नंबर ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। आपको, आप इसको इस प्रकार से भी देख सकते हैं बच्चों। मान लीजिए एक ख़राब टेलीविज़न का दाम पाँच हज़ार रुपये है और इसको पचास परसेंट का डिस्काउंट देता है, तो कितना हो जाएगा, पचास परसेंट उसका आधा हो जाएगा, पच्चीस सौ रुपये हो जाएगा। और बोला अगर इसमें फिर से पचास परसेंट का डिस्काउंट देता तो कितना हो जाएगा, बारह सौ पचास रुपये हो जाएगा। आप किसी भी प्रकार से बनाएंगे आंसर सेम ही आएगा, बारह सौ पचास रुपये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा त्रिभुजों की सर्वांगसमता का एक प्रतिबंध नहीं है। इसमें पूछा जा रहा है कि त्रिभुजों की सर्वांगसमता का प्रतिबंध नहीं है। तो सर्वांगसमता किसको कहते हैं, सर्वांगसमता का सिंबल इस प्रकार होता है। सर्वांगसमता उस त्रिभुज को कहते हैं, जैसे मान लीजिए कोई एक त्रिभुज है और दूसरा त्रिभुज अगर उसके ऊपर पे रख दें तो वो बिल्कुल भी ढका जाए, तो उसे सर्वांगसमता कहते हैं। सर्वांगसमता में या तो दो साइड एक कोण हो जाए या दो कोण एक साइड हो जाए, इस प्रकार के सर्वांगसमता होता है। तो सर्वांगसमता किस किस प्रकार से होता है, जब साइड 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 हो जाए तो त्रिभुज सर्वांगसमता हो जाएगा। जब साइड एंगल मतलब कोण साइड एंगल साइड हो जाए तो, तो भी त्रिभुज सर्वांगसमता हो जाएगा, या फिर एंगल साइड एंगल हो जाए, ये तीन कंडीशन हो जाए तो त्रिभुज सर्वांगसम हो जाता है। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनमें से कौन सा प्रतिबंध नहीं है? तो साइड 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 ये तो होता है। दूसरा नंबर साइड एंगल साइड ये भी होता है। तीसरा है साइड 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 ये नहीं होता है। चौथा है एंगल साइड एंगल ये होता है। लेकिन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि सर्वांगसमता का प्रतिबंध नहीं है, तो कौन सा प्रतिबंध नहीं है? सी नंबर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलते हैं। एक नाव शांत जल में दस किमी प्रति घंटा की गति से चल रहा है। यह धारा के अनुकूल इक्यानवे किमी की यात्रा करती है और फिर उसी स्थान पर वापस लौट जाती है। तो इस यात्रा में कुल बीस घंटे लगते हैं। तो नदी के प्रवाह की गति कितनी है? तो शांत जल में दस किलोमीटर घंटे की गति से चलते हैं। जब शांत जल में चल रहा है तो उसको किससे डिनोट करते हैं? एक्स से। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? दस किलोमीटर प्रति घंटा। जब भी बच्चे आपको नौ का सवाल पूछा जाएगा तो उसमें दो कंडीशन होता है, एक धारा के गति के अनुसार और एक विपरीत गति के अनुसार। जब गति के अनुसार चला जाए तो उसे बोलते हैं धारा के अनुकूल, और जब विपरीत चला जाए तो उसे बोलते हैं प्रतिकूल। जैसे समझते हैं, जैसे मान लीजिए एक नदी है, जब एक नदी में एक मान लीजिए ये नाव है, जब नाव चल रहा है, मान लीजिए ये नाव का जो चाल है ये मान लीजिए दस किलोमीटर प्रति घंटा है, और ये पानी का जो चाल है ये दो किलोमीटर प्रति घंटा है। तो जब धारा के अनुकूल, अनुकूल मतलब जिधर पानी चल रहा है उधर ही चलेगा, जब अनुकूल चलेगा तो दस किलोमीटर नाव का चाल और दो किलोमीटर पानी का चाल, तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलेगा। और प्रतिकूल मतलब पानी के विपरीत दिशा, जब प्रतिकूल चलेगा तो प्रतिकूल में क्या हो जाएगा कि दस किलोमीटर नाव का चाल है और दो किलोमीटर पानी उसको रोकेगा, तो इसमें क्या होगा, नौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से ही चल पाएगा। और प्रतिकूल को किससे डिनोट करते हैं? वाई से डिनोट करते हैं। तो इसमें बोल रहा है आगे कि यह धारा के अनुकूल इक्यानवे किमी की यात्रा करती है, तो धारा के अनुकूल इक्यानवे किलोमीटर इस ओर चलता है, इक्यानवे किलोमीटर, और फिर उसी स्थान पर वापस आ जाती है, मतलब फिर इधर से इस स्थान पर इक्यानवे किलोमीटर वापस आ जाता है। तो इतना देर में इसको बीस घंटे लग जाते हैं। तो नदी के प्रवाह की गति कितनी है, मतलब धारा जो ये पानी चल रहा है इसका वाई, वाई को पूछा है। तो, तो इसमें एक कॉन्सेप्ट लगता है बच्चों, चाल गुना समय बराबर क्या होता है, दूरी होता है। और यहाँ पे क्या हुआ है, समय दिया हुआ है, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, समय को बराबर कर देंगे। जब वो धारा के अनुकूल मतलब जिस साइड पानी चल रहा है उस साइड चला तो कितना दूरी तय किया, इक्यानवे किलोमीटर। और इक्यानवे किलोमीटर दूरी करने तय करने में उसका चाल क्या था, एक्स मतलब नौ का चाल और वाई पानी का चाल, धारा का चाल, और फिर वापस इक्यानवे किलोमीटर आया। तो इसमें इसको कितना समय लगा, एक्स नौ का चाल और उसको धारा उसके प्रतिकूल था तो उसको रोका तो माइनस वाई का चाल कर देंगे। और इसमें कितना टाइम लगा उसको, बीस आवर लगा। इसको गुना करके निकाल सकते हैं, लेकिन बच्चे इसमें क्या हो जाएगा, आपको बहुत टाइम लग जाएगा। तो इसको कैसे निकालेंगे, तो इसमें ऑप्शन की मदद से इसको निकालेंगे। तो ऑप्शन नंबर एक लेते हैं, इसे तीन लेते हैं, इसको वेरीफाई करेंगे। अगर ये वेरीफाई हो गया तो ऑप्शन नंबर एक सही है। जैसे इक्यानवे बाय एक्स का मान कितना दिया है क्वेश्चन में, दस दिया हुआ है, और अगर वाई का मान तीन लेते हैं प्लस इक्यानवे बटे एक्स का मान दस है और वाई का मान तीन लेते हैं, तो देखते हैं बीस आता है कि नहीं। तो नीचे कितना हो जाएगा, तेरह और तेरह सते इक्यानवे, सात हो जाएगा, और यहाँ दस में तीन गया सात, सात से तेरह में इक्यानवे कटेगा तेरह, तो ये क्या हो जाएगा बीस हो जाता है। इसका मतलब ऑप्शन तीन वेरीफाई कर रहा है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मतलब धारा का चाल क्या हो जाएगा, धारा का चाल मतलब वाई बराबर तीन किलोमीटर प्रति घंटा। और ऑप्शन नंबर एक से नहीं होता वेरीफाई तो दो को लेकर ट्राई करते, दो से नहीं होता तो चार, तीन से करते, तीन से नहीं होता तो चार से करते, तो जिससे वेरीफाई हो जाएगा तो वही इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर आप इसको, इसको एलसीएम लेके भी बना सकते हैं, उसमें क्या होगा, ज़्यादा समय लगेगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर छः की ओर चलते हैं। शिवानी अपने वेतन का चालीस परसेंट खाना पर, बीस परसेंट घर के किराए पर, दस प्रतिशत मनोरंजन पर और दस प्रतिशत वाहन पर खर्च करती है। यदि एक महीने के अंत में उसकी बचत पंद्रह सौ रुपये है तो उसका प्रति माह वेतन ज्ञात करना। तो इसमें निकालना क्या है, शिवानी चालीस परसेंट खाने पर, बीस परसेंट घर के किराए पर, दस परसेंट मनोरंजन पर और दस परसेंट वाहन पर खर्चा करता है, मतलब वो अस्सी परसेंट खर्चा कर देता है। यदि एक महीने के अंत में उसकी बचत पंद्रह सौ रुपये हो तो उसका प्रति माह वेतन ज्ञात करें। तो खर्चा कितना कर रहा है वो, चालीस प्रतिशत प्लस बीस प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत, तो टोटल वो अस्सी परसेंट अपना वेतन का खर्चा कर रही है। तो उसका बचत कितना हो रहा है, बचत बीस परसेंट हो रहा है, और बीस परसेंट का फ्रैक्शन में वैल्यू क्या हो जाएगा, एक बटे पाँच हो जाएगा। अगर शिवानी का वेतन एक्स रुपया है और उसमें से उसका बीस परसेंट ही बच रहा है तो एक बटे पाँच भाग बच रहा है, क्योंकि वो चार भाग खर्चा कर दे रही है। और कि, कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये पंद्रह सौ रुपये।
तो उसका वेतन कितना एक्स, तो पाँच को इस पर ले जाएंगे, पंद्रह सौ गुना पाँच कितना हो जाएगा, पचहत्तर सौ। तो उसका वेतन कितना हो जाएगा, पचहत्तर सौ रुपया। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। आपको इसमें ध्यान देना है कि वो यहाँ जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दिया हुआ है बच रहा है पंद्रह सौ रुपये, तो उसका बचत को देखना, तो बच, वेतन में उसका बचत से गुना करेंगे तो बचत दिया हुआ है तो बचत पंद्रह सौ दिया हुआ है, तो फिर इसी से एक्स बराबर पचहत्तर सौ निकल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। ए बी का एक सौ पचास प्रतिशत है और बी सी का चालीस प्रतिशत है। यदि A plus B plus C बीस है तो two B plus three C plus four A का मान बराबर होगा। तो सबसे पहले इसमें ध्यान देना है कि जो नीचे जिसका बोला जाएगा तो उसको नीचे लिखना है। तो ए बी का, ए बी का बोल रहा है तो बी को नीचे लिखेंगे, कितना है एक सौ पचास प्रतिशत है। अगर बी एक सौ है तो ए कितना हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा। फिर दोबारा बोला गया है कि बी सी का चालीस प्रतिशत है, बी सी का, सी को नीचे लिखेंगे, का चालीस प्रतिशत है। अगर सी एक सौ है तो बी कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इसको चलिए कटाते हैं, छोटा करेंगे तो जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच से कटेगा पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह। इसको कटाएंगे जीरो से जीरो कट जाएगा, ये कटेगा दो से कटेगा, दो पंचे दस, दो दूनी चार। बी देखिए दोनों जगह है, अगर दोनों जगह सेम आ रहा है तो फिर इसका रेशियो क्या हो जाएगा, A ratio B ratio C. A कितना है, तीन है, बी दो है और सी पाँच दिया हुआ है। उसके बाद फिर क्वेश्चन में आगे क्या बोल रहा है कि A plus B plus C तीनों का मान कितना, बीस है। और यहाँ पे मेरा क्या बोल रहा है, A plus B plus C तीनों दस बोल रहा है। ये मान एग्जैक्ट नहीं है, तीन हज़ार भी हो सकता है, दो हज़ार भी हो सकता है, पाँच हज़ार भी हो सकता है, ये रेशियो में दिया हुआ। तो ये रेशियो कितना यूनिट हो रहा है, तीन दो पाँच, दस यूनिट का मान क्वेश्चन में दिया हुआ है बीस है, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो मतलब ए कितना हो जाएगा, ये तीन यूनिट है तो इसको दो से गुना करेंगे ए छः हो जाएगा। बी कितना हो जाएगा, बी को दो, दो यूनिट है, दो से गुना करेंगे चार हो जाएगा, और सी पाँच यूनिट है, इसको दो से गुना करेंगे दस हो जाएगा। मतलब ए का मान छः हो गया, बी का मान चार हो गया, सी का मान दस हो गया। अब आगे क्या बोला गया है कि two B, two B plus three C plus four A का मान कितना होगा। तो टू बी का मान कितना दिया हुआ है, बी का मान चार है तो चार से गुना कर देंगे, प्लस थ्री सी, सी का मान कितना दिया हुआ है, दस दिया है, दस से गुना कर देंगे, प्लस फोर ए, ए का मान कितना है, छः, तो इसको गुना करेंगे, चार दूनी आठ, दस दिया तीस और छः चौके चौबीस, इसको जब जोड़ेंगे तो तीस बीस पचास चार चौवन और आठ कितना हो जाएगा, बासठ। बासठ है ऑप्शन में, सी नंबर, सी नंबर इसका बिल्कुल सही जवाब है।
ऑप्शन नंबर सी बासठ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। सवाल देखकर बच्चों डरना नहीं है, इसमें कुछ नहीं है। चलिए सवाल को देखते हैं। सात सौ बेरासी गुना सात सौ बेरासी गुना सात सौ बेरासी प्लस दो सौ अठारह गुना दो सौ अठारह गुना दो सौ अठारह, सात सौ बेरासी गुना सात सौ बेरासी माइनस सात सौ बेरासी गुना दो सौ अठारह, दो सौ अठारह गुना दो सौ अठारह। ये जो है बच्चों एक फार्मूला पे बैठा हुआ है, तो इसमें सात सौ बेरासी को कुछ नहीं करना है, सात सौ बेरासी को ए मान लेना है और दो सौ अठारह को बी मान लेना। उसके बाद देखिए ये सवाल कितना मज़ेदार से बनेगा। तो सात सौ बेरासी कितने बार है, तीन बार है, तो एक क्या हो जाएगा, ए का क्यूब हो जाएगा। और उसके बाद फिर क्या है, दो सौ अठारह तीन बार है, तो ये क्या हो जाएगा, बी का क्यूब हो जाएगा। नीचे देखिए सात सौ बेरासी गुना सात सौ बेरासी, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा, सात सौ बेरासी गुना दो सौ अठारह तो ए बी हो जाएगा, और दो सौ अठारह गुना दो सौ अठारह प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा। तो A plus A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B into A square minus A B plus B square. सिर्फ फार्मूला याद रहना चाहिए, इस सवाल में कुछ नहीं है। नीचे क्या दिया हुआ है, A square minus A B plus B square. अब देखिए आप, ये A square minus A B plus B square ये कट जा रहा है, तो बचा क्या, ए प्लस बी। ए किसको माने थे, सात सौ बिरासी को, और बी किसको माने थे, दो सौ अठारह को। तो दोनों को जोड़ेंगे, सात सौ बिरासी अठारह इधर कर देंगे, आठ सौ हो जाएगा और दो सौ एक हज़ार हो जाएगा। बस A cube plus B cube का फॉर्मूला लगा, ये सवाल आसानी से बन गया। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एक हज़ार। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, अब आगे अगले सीट अगले दिन करेंगे। धन्यवाद।